बोली विंदावन विहारी लाले कीजे अधिक मास को पुशोत्तम मास भी कहा जाता है यह महीना बगवान श्रीयरी विश्णु जी को समर्पित होता है कहते हैं कि अधिक मास में पूजा, व्रत और अराधना करने का फल भी कई हजारों गुना बढ़ जाता है इसी कारण अधिक मास में आने वाली इस पदमीनी एकाच्छी को और भी अधिक परभावशाली माना गया है एक बार धरमराज उदिष्टिर जी ने भगवान श्री कृषन जी से अधिक मास की एकाच्छी के महत्व और व्रत के बारे में पूछा तब भगवान श्री कृषन जी बोले हे पांडू पूत्र पुर्शोत्तम मास अत्वा अधिक मास की शुकल पक्ष की एकादशी पदमीरी एकादशी के नाम से प्रसिद्ध है यह एकादशी अनेक पुन्यों को देने वाली है इसी कादशी के मातमे का वर्णन करने का सामर्थे खुद ब्रह्मा जी भी नहीं रखते इसकी कथा मैं तुम्हे विस्तार पूर्वक सुनाता हूँ तुम ध्यान से सुना तेता युक के समय महीश्मती नाम की नगरी में एक राजा राज्य किया करते थी उस राजा की एक हजार राणिय थी लेकिन उन सभी में से किसी को भी पुत्र नहीं था जो आगे चलके राजा के राज्य का भार समाल सके इस बात को लेकर राजा बहुत चिंतित रहा करते थे राजा ने हजारो यग पूजा पाठ और तब किये देटा और पित्रों को भी प्रसंद करने का खूब प्रयास किया परंतु सभी कोशिशे उनकी असफल रही इसके बाद राजा ने निर्ने किया कि वह तपस्या करेंगे जब राजा तपस्या के लिए जा रहे थे तो उनके साथ उनकी सबसे परम प्रिये राणी पदमीनी जो की इश्वाकू वंश के राजा हरीश चंदर की कन्या थी बहभी राजा के साथ वन में चलने के लिए तयार हो गई राजा और राणी दोनों गंद मादन परवत पर तपस्या करने के लिए चले गए राजा ने उस परवत पर दस हजार साल तक तपस्या की फिर भी उने पुतर की प्राप्ती नहीं हुए तवरानी पदमिनी को देवी अंसुया जी ने बताया कि बारा मास से भी अधिक महतुपूम पुर्शोत्तम मास यानि की अधिक मास को बताया गया है यह अधिक मास तीन साल बाद आता है इसमें द्वादशी युक्त शुकल पक्ष की पदमिनी काश्ची का वरत कर पूरी रात जागरन करने से सभी मनुकामनाई पूरी हो जाती है इस वरत को करने से भगवान श्रीरी विश्नु प्रसंद होते हैं और पुत्र प्राप्ति का वरदान भी देते हैं तब रानी पदमिनी ने पुत्र प्राप्ति की कामना करके माता उन्सुयां के बताई हुए इस वरत को करने का संकलब किया। साथ ही उन्होंने वरत रखकर सारी रात्री जागरंडी किया। जिससे भगवान शरी विष्णू बहुत अधिक प्रसंद हुए। और उन्होंने राजा और रानी को पुत्र प्राप्ति का वर्दान दे दिया। वरत के परभाव से रानी पदमिनी और राजा कीर्ती वीर्य को ऐसे पुत्र की प्राप्ति हुई जो बहुत ही बलवान था। और उसके समान तीनों लोकों में और कोई बलवान नहीं था। भगवान श्रीयरी विश्णु के सिवा उसको जीतने का सामर्थे और किसी में भी नहीं था। तो दो वक्ती अधिक मास के शुकल पक्ष की एकाश्ची का व्रत करता है और जो भक्ती भाव से कथा का पाट करता है ये सुनता है उन पर भगवान श्रीयरी विश्णु की किरवा बनी रहती है और उन्हें वैकुंट लोक की प्राप्ती होती है। बोली व्रिंदावन भिहारी लाले की जै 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 श्री राधी।